हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम neet 2021 का पेपर discussion करने वाले हैं। ये neet 2021 का पेपर है जिसको हम एक एक करके देखेंगे, ठीक है। ऑल ओवर हम इस वीडियो में Biology को कवर करेंगे और Biology के एक ही सेशन नहीं, दोनों सेशन, मतलब कि बोटनी और जूलॉजी दोनों सेशन को देखेंगे। जैसा कि आपको पता है, आप एक नीट एस्पायरेंट होंगे तो आपको पता ही होगा कि बोटनी से टोटल 50 क्वेश्चन आते हैं और जूलॉजी से टोटल 50 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको 45 45 मतलब कि 100 में से 90 क्वेश्चन आपको फिलअप करना होता है, बनाना होता है, ठीक है। उसी प्रकार केमिस्ट्री से भी 50 क्वेश्चन और फिजिक्स से भी 50 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से 45 45 आपको बनाना होता है, ठीक है। तो टोटल ऑल ओवर समझिए कि हम इस वीडियो में 100 क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं, जिसमें से आपको 90 neet exam में बनाना होता है, ठीक है। तो स्टार्ट करता हूँ अपना वीडियो बिना किसी देरी के। जैसे कि फर्स्ट जो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिख रहा है, है ना, ये बोटनी सेशन का है, ठीक है। तो बोटनी सेशन वाले को सबसे पहले हम देखेंगे और जैसे ही 50 क्वेश्चन हमारा हो जाएगा तो जूलॉजी सेशन आएगा और उस फिर हम जूलॉजी सेशन वाले क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा बट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Amensalism can be represented as. Amensalism जो होता है उसको किस चीज़ से रिप्रेजेंट किया जाता है? तो एमेंसलिज्म में क्या होता है कि एक आदमी को हानि हो रही होती है तो दूसरे को क्या हो रहा होता है, कोई फ़र्क नहीं हो रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक लॉस आएगा, एक लॉस है लेकिन इसको भी लॉस हो रहा है तो ये गलत हो जाएगा, ये ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ पे एक लॉस, एक को कुछ नहीं हो रहा है तो ये ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो कितना आसान क्वेश्चन आया हुआ है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। In the equation G P P minus R is equal to N P P, मतलब कि G P P minus R बराबर एन पी पी एक फॉर्मूला होता है जिसमें आर को क्या चीज़ से रिप्रेजेंट किया जाता है, तो आर को मतलब होता है यहाँ पे रेस्पिरेटरी लॉस, ठीक है। अगेन फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन से यहाँ देखते हैं। The plant hormone used to destroy weed to as field of, तो यहाँ पे टू फोर डी हो जाएगा, मतलब कि ये एक प्रकार का क्या होता है, हार्मोन होता है, ठीक है। और कौन सा हार्मोन होता है, तो प्लांट हार्मोन होता है, ठीक। अगेन फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे, जो कि थोड़ा सा स्टेटमेंट बेस्ड पूछा है, जैसे कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको यहाँ पे बताना है। अब इनकरेक्ट स्टेटमेंट कैसे हम चूज़ करेंगे, तो फर्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है microbes are present both the plant and animal cell, मतलब माइक्रोब्स जो होते हैं वो दोनों के दोनों प्लांट और एनिमल सेल में होते हैं, बिल्कुल सही बात कही जा रही है। अगेन फिर है the perinuclear space form a barrier between a material present inside the nucleus and that of the cytoplasm, ये भी बिल्कुल सही है। अगेन दूसरा फिर तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे nuclear pore act as passages for protein and RNA molecule in both directions between nucleus and cytoplasm, this is also correct option. Again फिर लास्ट क्वेश्चन है mature sieve tube element passes a Conspicuous nucleus and usually cytoplasmic organism नहीं, ये साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनिज्म और यहाँ पे मैच्योर सीव ट्यूब एलिमेंट्स नहीं हो सकता, इसलिए ये गलत ऑप्शन है, ठीक है। और हमें इनकरेक्ट ऑप्शन से चूज़ करना था तो यहाँ पे फोर हो जाएगा, ठीक है। अगेन आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चंस। अब आपको जैसे कि मैं बता दूं, जैसे ये जो भी ऑप्शंस है तो इन सारे ऑप्शन से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए एक एक लाइन को बहुत अच्छे से आपको देखना है। अगेन फिर यहाँ पे जैसे कि यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not an applications of PCR polymerase chain reaction, मतलब इनमें से कौन एप्लीकेशन नहीं है पीसीआर का, तो जीन एम्पलीफिकेशन होता है, प्यूरिफिकेशन ऑफ आइसोलेट जीन होना चाहिए था, यहाँ प्रोटीन नहीं होना चाहिए था, ठीक है। जैसे कि प्यूरिफिकेशन होता है, आइसोले आइसोलेट होते हैं, लेकिन किस चीज़ के, जीन के, ना कि प्रोटीन के, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। अगेन यहाँ पे डिटेक्शन ऑफ जीन म्यूटेशन बिल्कुल सही ऑप्शन है, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस बिल्कुल सही ऑप्शन है, मतलब कि two is the incorrect statement because यहाँ पे प्रोटीन है, यहाँ जीन होना चाहिए था, ठीक है। ये कुछ कोड है, ठीक है, इस एग्जाम के। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Now this is our next question, which of the following are not secondary metabol metabolite in plant. तो इनमें से कौन सेकेंडरी मेटाबोलाइट के प्लांट्स, मतलब मेटाबोलाइट्स जो होते हैं प्लांट्स के, उसके सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के कौन से नहीं है इनमें से ऑप्शन, जैसे कि अमाइनो एसिड एंड ग्लूकोज लिखा हुआ है तो ये नहीं होता है। उसके बाद फिर है यहाँ पे ब्लास्टोमिन, करक्यूमिन, उसके बाद रबर, गम, मॉर्फिन, कोडिन्स, ये सारे के सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं, लेकिन ये जो होता है ये प्राइमरी मेटाबोलाइट्स होते हैं, इसीलिए ये ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएगा, मतलब नहीं है सेकेंडरी मेटाबोलाइट, ठीक है। अगेन आते हैं फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जैसे यहाँ पे मैचिंग पूछा गया है, मैचिंग क्या चीज़ से, ये कौन से चैप्टर से है, तो मैचिंग ये जो है ये चैप्टर थ्री एट से है, सेल चैप्टर से, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। जैसा कि यहाँ पर पूछा गया क्रिस्टे, क्रिस्टे जो होता है वो कहाँ, तो ये एक माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एक इनफोल्डिंग का काम करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर से हम माइटोकॉन्ड्रिया से मिला देंगे, infolding in the mitochondria. अगर थैलाक्वाइड है तो थैलाक्वाइड को हम किस चीज़ से मिलाएंगे, थैलाक्वाइड जो होता है ना ये प्लास्टिड के अंदर होता है, और प्लास्टिड के अंदर एक स्ट्रोमा नाम की मतलब साख होती है, एक फ्लैटेड टाइप की मेम्ब्रेन होती है उसी में, तो ठीक है। तो हम यहाँ पे स्ट्रोमा देख लेंगे, जैसे यहाँ पे प्लास्टिड है उसके इंटरनली जो स्ट्रोमा साख होता है वो एक फ्लैटेंड मेम्ब्रेनस साख होता है, ठीक है। अगेन फिर यहाँ पे सेंट्रोमेयर को देखेंगे, सेंट्रोमेयर एक प्राइमरी कंस्ट्रक्शन होता है क्रोमोसोम के इंटरनली, और क्रिस्टे जो होता है वो कहाँ होता है, एक डिस्क शेप का स्ट्रक्चर होता है गोल्जी अपरेटस में। तो जब भी आपको क्रिस्टे और सिस्टर्नी में ऑप्शन आए तो सिस्टर्नी को आपको मिलाना है इनफोल्डिंग ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया, और क्रिस्टो को आपको मिलाना है यहाँ पे गोल्जी अपरेटस में, जो कि डिस्क शेप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन चूज करना था तो राइट आंसर से यहाँ पे टू हो जाएगा, ठीक है। अगेन फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, DNA strand on a gel stain and uh, ethidium bromide when view under uh, ultraviolet radiations appears as, तो ये किस चीज़ से अपीयर्स होता है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा वन नंबर, Bright orange, bright orange bond, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे ऑरेंज बॉन्ड जो होते हैं वही ब्राइट होता है। अब देखिए जैसे neet 2021 का क्वेश्चन था तो neet 2023 में ये रिपीटेड हो चुके हैं, ठीक है, और neet 2022 में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, बट उसका जो आ, मतलब कि कहने का तरीका था, उसका जो लैंग्वेज था वो थोड़ा सा अलग था, ठीक है, थोड़ा डिफरेंट था, जो कि हमने neet 2022 का क्वेश्चन भी डिस्कस कर लिया है, है ना। इस आ, मतलब कि चैनल के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। अगेन आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चंस में। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है the production of gamete by a parent formation of zygote the F one and F two plant can be understood from a diagram is called, उसको पनेट स्क्वायर कहा जाता है, क्योंकि जैसे कि दो गैमीट है, एक्स और वाई है, ठीक है, और फिर कोई हमें स्मॉल एक्स स्मॉल वाई का कोई मतलब कि जाइगोट मिल गया, ठीक है, अब आ, मतलब कि पेरेंट है और एक कुछ गैमीट प्रोड्यूस्ड हो रहे हैं और फिर हमने उसका प्रोडक्शन करवाया, उसका रिएक्शन करवाया, तो रिएक्शन करवाने के बाद एक स्मॉल एक्स एक स्मॉल वाई या फिर एक स्मॉल एक्स और कैपिटल वाई से मिल गया, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे डायग्राम टाइप का बन गया, और उसी चीज़ को हम क्या बोलेंगे, पनेट स्क्वायर बोलेंगे, ना कि punch square. This is all are incorrect but Punnett square is the right answer, ठीक है। ये neet 2019 में भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। अब आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, the first stable production of CO two fixation in sargassum is, the right answer is oxalic acid, ठीक है। अगेन फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, in spite sorry in spite of inter specific competitions in nature which mechanism the competent sorry competing species might have evolved there the survival. So the right answer is source partitioning, ठीक है, तो ये इसका आंसर सही हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Again this is our next question, which of the following statement is not correct, मतलब इनमें से कौन करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन है pyramid of biomass is seen generally upright, नहीं ये इन्वर्टेड होना चाहिए था, ऑप्शन इनकरेक्ट ये हो गया, ठीक है। Pyramid of energy is always upright, बिल्कुल सही है। Pyramid of number and grassland ecosystem is always upright, बिल्कुल सही। Pyramid of biomass is generally inverted, हाँ इसी चीज़ का यहाँ पे सही करेक्ट ऑप्शंस लिखा हुआ है, ठीक है। तो इन इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, वन नंबर हो जाएगा, इन्वर्टेड होना चाहिए था अपराइट की जगह पे, ठीक है, जैसे यहाँ पे इन्वर्टेड लिखा हुआ है बायोमास को, ठीक है। अब आते हैं फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, the site of percent sorry the site of perception of light in plant during photoperiodism is, तो इसका राइट आंसर लीफ हो जाएगा, ठीक है। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे जो कि मैचिंग का है, जैसे कि लेंटिकल्स है, कॉर्क कैम्बियम है, सेकेंडरी कॉर्टेक्स और कॉर्क है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेंटिकल्स को मिलाएंगे किस चीज़ से, यहाँ पे लेंटिकल्स हो जाएगा एक्सचेंज ऑफ गैसेस, उसके बाद कॉर्क कैम्बियम जिसका राइट आंसर फैलोजन हो जाएगा। सेकेंडरी कॉर्टेक्स का तो आपको भी पता है, बिल्कुल सिंपल सा होता है फैलोडर्म, और कॉर्क का क्या होता है, सुबेरिन का डिपोजिशन होता है, ठीक है। तो कॉर्क कैम्बियम से ही सुबेरिन का डिपोजिशन होता है। सुबेरिन जो कि शिवम नाम का एक नोज़ के ऊपर में आता है। तो three one four and two is the right answers, ठीक है। अगेन आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि अगेन मैचिंग पूछा गया और काफ़ी ज़्यादा यहाँ से मैचिंग जो है वो रिपीटेड होते हैं। मतलब ऑल ओवर समझिए कि यहाँ से ना लगभग 20 से 25 क्वेश्चन तो यूँ ही रिपीट हो जाएंगे, यूँ ही रिपीट, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे है प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन जो होता है इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर पोमैटो हो जाएगा, ठीक है। P four, P four sorry यहाँ पे प्रोटोप्लास्ट है और पी फोर पोमैटो, आप ऐसे याद कर सकते हैं। अगेन प्लांट टिश्यू कल्चर जो होता है उसका टोटोपोटेंसी, उसके बाद मेरिस्टेम कल्चर, आपको पता है मेरिस्टेम कल्चर जो होता है एक वायरस फ्री प्लांट होता है, उसके अंदर कोई वायरस नाम की चीज़ नहीं होती। Again micro propagation this is known as somaclones, ठीक है। तो यहाँ पे इसका right answer three two four and three हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, मैचिंग ही पूछा गया है। अभी इस मैचिंग में कैसे हम बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कोहेसन है, कोहेसन को हम किस चीज़ से मिलाएंगे, तो कोहेसन कहाँ मिला देंगे यहाँ पे म्यूटेश, म्यूटेशल sorry mutual attraction among water molecule. Adhesions को हम किस चीज़ से मिलाएंगे, अट्रैक्शन टुवर्ड्स पोलर सरफेस, और सरफेस टेंशन का तो यहाँ पर आपको दिख ही रहा है more attraction of the lipids phase, and guttation, guttations का water loss in the liquid phases. तो three four two, three four one and sorry two four one and three is the right answers. Again आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, व्हेन जीन स्प्लिटिंग। अब यहाँ पे ना जीन टॉलरेटिंग से क्वेश्चन आया हुआ है कि when the gene tolerating targeting involving in the amplifications temperature in the individuals tissue and the treat disease is known as the gene therapy, ठीक है। जीन थेरेपी का वर्क करते हैं वो, ठीक है। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन डायडेल्फस स्टामिन पी, ये जो क्वेश्चन है ये neet 2023 में भी सेम सेम रिपीट हो गया था, ठीक है। अगेन आते हैं फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस पे, atypical angiosperm embryo sac maturity seven cell eight nucleate, NEET 2022 में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो समझ सकते हैं आप कितना, मतलब कि सारे क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड ही है, ठीक है। यहाँ पे कोई नया क्वेश्चन नहीं है, पहले से पूछे गए हैं। अब इसके इंटरनली जैसे कि ये जो एंजियोस्पर्म होता है और मैच्योर एम्ब्रियो सेक होते हैं, तो उसके अंदर एंटीपोडल सेल होते हैं जो कि थ्री सेल्स होते हैं। अगेन उसमें एग होती है, फिर सिनर्जिड, फिलीफॉर्म एपर्टस। तो चलाजल एंड पे एंटीपोडल सेल होता है और फिलीफॉर्म एपर्टस जो होता है वो कहाँ पे होता है, वो माइक्रोपाइलर एंड के पास होता है। ये सब, ये सब स्ट्रक्चर माइक्रोपाइलर एंड और ये सारे स्ट्रक्चर चलाजल एंड में होते हैं जो कि थ्री सेल्ड होते हैं, ठीक है। अब आते हैं फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है लिस्ट वन एंड लिस्ट टू को मैचिंग करना है। जैसे कि cell with the active cell division capacity किसमें होगी, तो मेरिस्टेम टिश्यू में होती है डिवीजन की capacity. Again tissue having the cell similar in the structure and function, तो टिश्यू से रिलेटेड हमें कहाँ पे मिल रहा है, सिंपल टिश्यू, ठीक है। अगेन फिर यहाँ tissue having the different type of cell, tissue having different type of cells अगर बन रहे हैं तो इसका राइट आंसर वैस्कुलर टिश्यू हो जाएगा। और लास्ट में हमारा डेड सेल बनता है, तो dead cell with highly thick wall and narrow lumen, इसका राइट आंसर यहाँ पे स्क्लेरिट हो जाएगा, मतलब 2 4 1 and 3 is the right answer. Now अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। So this is our next question, the term used for transfer of pollen grain. ये neet 2023 और 21 में काफ़ी ज़्यादा बार रिपीट हुए थे, है ना, और neet 2022 में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, थोड़ा सा डिफरेंट था। The term used for transfer of pollen grain for anther, uh, to plant of the stigma and different plant which during pollinations and genetically different type of pollen grains, uh, of the stigma. अब डिफरेंट प्लांट आ गया ना, तो जीनोगैमी हम लगा देंगे, सेम प्लांट होगा तो ऑटोगैमी और जिटनोगैमी, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आते हैं, plant flow different pathway in response to environment और phases of life from different kind of structure, this ability is known as plasticity. Plasticity से क्वेश्चन इस बार पक्के ही आएंगे, neet 2022 में ये क्वेश्चन आया हुआ था। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following algae contain mannitol as reserve food material, this is known as Ectocarpus, जो कि एक ब्राउन आल्गी होता है। अगेन आता है फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये neet 2022 में ये क्वेश्चन रिपीटेड हुए थे, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, complete the flow chart on central dogma. जैसे कि यहाँ पे ये एक स्ट्रक्चर है, तो बी और सी को हम क्या बोलेंगे, और ए यहाँ पे दिया गया है, तो ए को हम यहाँ पे रेप्लिकेशंस बोलेंगे। बी जो होता है ना, ये ट्रांसक्रिप्शंस का होता है, ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस हो गया, फिर एमआरएनए बन गया, और फिर यहाँ पे ट्रांसलेशन का प्रोसेस होगा, और तब जाके वहाँ पे प्रोटीन का निर्माण होगा, ठीक है। सो सबसे पहले रेप्लिकेशन, फिर ट्रांसक्रिप्शन, फिर ट्रांसलेशन और protein. This is the right answers. यहाँ पे ट्रांसलेशन पहले ही गलत हो गया, यहाँ पे प्रोटीन है, प्रोटीन है, लेकिन हम आगे के चीज़ों को मिलाएंगे तो यहाँ गलत हो जाएगा। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following plant is monoecious. इनमें से कौन प्लांट मोनोसियस प्लांट है, तो कारा, बाकी सारे के सारे डायोसियस प्लांट होते हैं। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, mutation in cell sorry plant cell can be introduced by. तो म्यूटेशन प्लांट सेल के अंदर है तो उस चीज़ को हम किस चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं, गामा रे से, ठीक है, यहाँ पे गामा रे होगा। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct sequence step in PCR. मतलब कि पीसीआर के लिए आपको करेक्ट सीक्वेंस देखना है। तो ये, ये क्वेश्चन हमने neet 2021 में पहले भी देखा था और फिर ये मतलब कि दोबारा ये रिपीट हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे, अ, पीसीआर पे क्वेश्चन आया हुआ है कि डीनेचुरेशन एक्सटेंशन एनिलिन, ये बिल्कुल गलत ऑप्शन है, डीनेचुरेशन नहीं होता है, एक्सटेंशन डीनेचुरेशन गलत हो गया, फिर डीनेचुरेशन गलत, डीनेचुरेशन एनिलेशन और एक्सटेंशन। हाँ, ये जो देखिए ऑप्शन सारे सही है, लेकिन आपको यहाँ पे सीक्वेंस बताना है, ठीक है, मतलब सीक्वेंस कौन सा सही है। तो सबसे पहले डीनेचुरेशन होता है, उसके बाद फिर होता है क्या चीज़, एनिलिंग, लेकिन यहाँ पे एक्सटेंशन दिया था तो ये गलत हो गया, मतलब कि D is the right answer, D A E is the right, मतलब राइट सीक्वेंस। अगेन आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, आ, कहा जा रहा है जेन जेनेरा लाइक अब सेलेजिनेला और साल्वेनिया आपको ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो ये किसके मतलब कि कौन से प्लांट के एग्जाम्पल है, तो ये एक हाइड्रोस्पोरस होता है, ठीक है, जो कि neet 2023 में भी रिपीट हुआ था। अगेन फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, which of the following stages of meiosis involve division of centromere, the right answer is anaphase second. देखिए neet 2023, neet 2019, neet 2021, तो समझिए कि 23 में भी रिपीट हुआ, 19 में भी रिपीट था, और ये 21 का पेपर है तो 21 में भी आया हुआ है। मतलब समझ सकते हैं, टॉलरेट हम ये कर सकते हैं ना कि neet 2021 के क्वेश्चन neet 2023 में रिपीट हुए थे, तो neet 2022 के क्वेश्चन 24 में पक्का ही काफ़ी ज़्यादा रिपीट होंगे। तो neet 2022 का पेपर हमने पहले से डिस्कस कर लिया है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो को निकाल के देख सकते हैं, ठीक है। PYQ का मोस्ट इंपॉर्टेंट PYQ का एक प्लेलिस्ट है, उसमें मिल जाएगा। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। During the purification process of recombination the DNA technology addition of chilled ethanol precipitate out, तो वहाँ पे क्या आउट होगा, डीएनए आउट होगा, ठीक है। अगेन आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the factor that lead to founder effect. Founder effect जो है ये neet 2022 में क्वेश्चन आया हुआ था। फाउंडर इफेक्ट का राइट आंसर यहाँ पे जेनेटिक ड्रिफ्ट हो जाएगा। अगेन फिर next question, which of the following algae produced carrageen. Carrageen एक रेड आल्गी का एग्जाम्पल है जिसको रोडोफाइसी बोलते हैं। अगेन फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, gamma are present in, gamma किस में प्रेजेंट होता है, सम लिवरवुड्स में प्रेजेंट होते हैं। Again the next question is the amount of nutrients such the carbon, nitrogen, phosphorus and calcium present in the soil at any given time is refers to as, the right answer is standing state. Again the next question यहाँ पे, when the centromere is situated in the middle middle of the two equal arm of chromosome, the the chromosome refers to that metacentric, उसको मेटासेंट्रिक बोलेंगे क्योंकि उसके दो इक्वल आर्म जो हैं वो मतलब जैसे यहाँ पे कह रहा है कि middle of two equal arm are of the chromosomes as refers to, ठीक है, मतलब मिडिल है, छोटे हैं, ठीक है, तो इसका राइट आंसर मेटासेंट्रिक होगा। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अब हम स्टार्ट करेंगे बोटनी के आ, मतलब कि सेशन बी का क्वेश्चन। सेशन ए का क्वेश्चन एक से पैंतीस तक होता है, ठीक है, मतलब 101 से 135 तक होता है, जिसमें से पैंतीसों क्वेश्चन आपको बनाना होता है, बिल्कुल क्लियरली कंफर्म है। लेकिन 35 के बाद जैसे ही 136 से 50 तक क्वेश्चन आपको 15 क्वेश्चन टोटल इसमें मिलेंगे, जिसमें से 10 का आंसर देना है। ये थोड़ा सब्जेक्टिव वाइज होता है, ठीक है। अब देखिए इसमें ना आपको थोड़े से लैंग्वेज ज़्यादा मिलेंगे, जैसे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग इन्वॉल्व किसमें होते हैं, identify differences in some which regions in DNA sequence is called, तो इसको रेपिटेटिव डीएनए कहा जाता है, ठीक है। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे, plasmid PBR three twenty two has PST one restriction enzyme site and within gene amplification that confirm ampli ampicillin resistance and if the enzyme is used for inserting a gene for beta galactoside production and the recombinant plasmid in E. coli. अब आपको ना ज़्यादा कुछ इसमें ध्यान नहीं देना, जीन एम्पलीफिकेशन है, उसके बाद बीटा गैलेक्टोसाइड है, तो डायरेक्ट हम किस चीज़ को लगाएंगे कि यहाँ पे ई कोली जो है यहाँ पे फोर्थ हो जाएगा, मतलब कि it will not be able to the confirm amplification resistance in the host cell, ठीक है। अब आते हैं फिर यहाँ पे मैचिंग पूछा गया है, मैचिंग में क्या है, नाइट्रोकोकस बैक्टर डाइजोम, उसके बाद ट्राइबोविलस एंड थियोविलस और नाइट्रोबैक्टर। तो नाइट्रोबैक्टर का आपको पता ही है कि वो क्या चीज़ नाइट्रेट और नाइट्राइट में कन्वर्ट होता है, तो इसका राइट आंसर थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे हम सबसे पहले ऑप्शन को देख लेंगे, सी का थ्री। अब यहाँ पे सी जो है, सी का सॉरी सी का वन होगा यहाँ पे, ठीक है। थायरोबैक्टर का क्या होता है, डी डीनाइट्रिफिकेशन होता है, तो थ्री का वन, सी का वन हो जाएगा, तो सी का वन यहाँ पे मिल रहा है, बाकी सारे ऑप्शंस अलग ही है, तो इसी को हम मिला लेंगे, ठीक है। आगे आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि मैचिंग ही है और ये neet 2023 में बिल्कुल रिपीट हुए थे। जैसे कि प्रोटीन का हम किस चीज़ से मिलाएंगे, पेप्टाइड बॉन्ड बनाते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर फोर्थ हो जाएगा। उसके बाद unsaturated fatty acid C C double bond, उसके बाद न्यूक्लिक एसिड का क्या हो जाएगा, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, और पॉलीसैकेराइड का यहाँ पे राइट आंसर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड हो जाएगा, मतलब four one two and three is the right answer, ठीक है। अगेन आते हैं फिर हम अपने next question. Again this is our next question, जो कि फिर से मतलब कि ये सेल चैप्टर सेल साइकिल का है और ये क्वेश्चन भी मैचिंग ही है, ठीक है। जैसे एस फेज में क्या होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन, डीएनए टूटता है तो डीएनए का रेप्लिकेशन यहाँ पे आपको फोर्थ में मिल रहा है। अगेन फिर G two phase, G two phase में क्या होता है कि प्रोटीन का सिंथेसिस होता है और उस प्रोटीन का नाम होता है हिस्टोन प्रोटीन, तो इसका राइट आंसर यहाँ ए हो जाएगा। क्विसेंट स्टेज जो होता है वो जी नॉट फेज कहलाता है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे इनएक्टिव फेज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो किसी काम का नहीं होता और वो एक्टिव भी नहीं होता। अगेन जी वन फेज जो होता है जो बच गया सो राइट आंसर, ठीक है, मतलब कि डीएनए एप्लीकेशन के लिए वो कुछ काम करता है, इनिशिएट करता है, ठीक है। So fourth one two and three is the right answer. और ये क्वेश्चन देख सकते हैं आप कितनी बार पूछी गई है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बार, तेईस में, बीस में, इक्कीस में और अठारह में पूछा गया है, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, which of the following is correct, मतलब इनमें से कौन सा करेक्ट है। तो fusion of protoplasm between two motile and non motile gamete is called the plasmogamy, this is correct option, बाकी सारे ऑप्शन इनकरेक्ट हैं। अगेन आते हैं, अब यहाँ पे कह रहा है fusion of two cell is called syngamy होना चाहिए था, यहाँ पे कैरियोगैमी दिया है तो गलत ही होगा। अगेन आते हैं नेक्स्ट uh, मतलब कि ऑप्शंस पे, जैसे कि which of the following statement is incorrect, तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो जैसे stroma of lamella is P S one and lack of the, बिल्कुल सही ऑप्शन है, grana lamella and P S one P S two बिल्कुल सही। पी एस वन का मतलब आप समझिए फोटो सिस्टम वन होता है और फोटो सिस्टम टू, ठीक है। अगेन फिर यहाँ पे है cyclic photophosphorylation involve both P S one and P S two, बिल्कुल ही ऑप्शन गलत है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पी एस वन होना चाहिए था, ना कि पी एस टू भी, ठीक है, तो गलत ऑप्शन हो गया। अगेन आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, identify the correct options, correct options को आपको चूज करना है, जैसे कि RNA polymerase bind with RB, uh, RHO factor and terminate the process of transcription in bacteria. The right answer is, यहाँ पे राइट आंसर आपको क्या मिल गया, मतलब कि यही मिल गया, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन चूज करना ही है तो करेक्ट ऑप्शन ये हो गया, क्योंकि, uh, आरएनए पॉलीमरेज बॉन्ड जो होता है वो आरएचओ फैक्टर के साथ अगर टर्मिनेट हो जाते हैं तो उस प्रोसेस को ट्रांसक्रिप्शन इन बैक्टीरिया कहा जाता है, मतलब बैक्टीरिया के अंदर वो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस हो गया, ठीक है। तो A is the right answer, बाकी ऑप्शन गलत है, आप पढ़ सकते हैं। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे in the exponential growth equation, तो यहाँ पे N T is equal to N naught E R T represent किया जा रहा है। तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, अ, इक्वेशन यहाँ पे मतलब कि ये होता है, इसको किस चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये एक प्रकार का मतलब कि नेचुरल लॉगरिथमिक का बेस होता है, मतलब the base of natural logarithmic. So 2 is the right answers. अब आते हैं आगे के question. Now this is our next question. Now a day it is the possible detect to mutated gene causing cancer by allowing radioactive probe and hydrolyze and it is compulsory DNA and clone to the cell followed by the detection using the uh, autoradiography because. अब यहाँ पे जो है जैसे पूछा जा रहा है आपको कि कॉजिंग कैंसर कॉजिंग एजेंट्स क्या होते हैं, ठीक है, तो इसका राइट आंसर यहाँ 2 हो जाएगा। म्यूटेटेड जीन जो होते हैं वो एक अपीयर्स नहीं होते हैं इन द फोटो ग्राफिक फिल्म के लिए, है ना, और वहाँ पे कोई प्रॉब नहीं बनाते हैं वो, मतलब कि कोई भी नो चांसेस, ठीक है। तो 2 is the right answer. Now I will discuss about next question. जैसे कि यहाँ कॉलम, कॉलम बी को मिलाना है, जैसे ब्रासिकेसियाई, लिलियसियाई, फेबेसियाई और सोलेनेसियाई। तो आपको यहाँ पे ना क्या करना पड़ेगा कि याद करने पड़ेगा, फिक्सअप, ये थोड़ा सा रट्टा वाला चीज़ है, ठीक है। तो ब्रासिकेसियाई मतलब कि जैसे कि ये वाला जो फिगर है इसको फेबेसियाई बोलते हैं। इस फिगर में जैसे के फाइव यहाँ पे है लेकिन, अ, सी वन है, यहाँ पे सी फाइव है, सारे सी में अलग अलग चेंज हो गए। तो सी के 1 अगर होते हैं तो इसको हम फेबेसियाई बोलते हैं, अगर सी के 5 कंपोजिशंस है तो इसको हम सोलेनेसियाई बोलेंगे। सी के अगर यहाँ पे जैसे कि सी तो यहाँ पे दिख ही नहीं रहा है और तो इसको छोड़ देते हैं अभी। सी के 4 अगर ऑप्शंस मिलेंगे तो आपको यहाँ ब्रासिकेसियाई लगाना है, बाकी लास्ट वाला बच गया उसको मिक्सअप कर देंगे। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे 3 4 2 एंड 1 हो जाएगा, ठीक है। Again the next question is which of the following statement is incorrect, मतलब इनमें से कौन स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। जैसे कि पूछा जा रहा है इन ई टी सी मतलब कि electron transport chain the molecule of N A D H and H plus give the rise of 2 A T P molecule and F A D H rise to three, three A T P molecule. नहीं, यहाँ पे ना जैसे कि 3 ए टी पी मॉलिक्यूल नहीं होना चाहिए था, जैसे कि एफ ए डी एच नहीं होना, यहाँ पे N A D P H two होता तब जाके 3 ए टी पी मॉलिक्यूल होता, इसलिए गलत ऑप्शन है। और एफ ए डी एच दो होता ही नहीं है, तो दिस इज इनकरेक्ट स्टेटमेंट। बाकी सारे स्टेटमेंट सही है, जैसे A T P synthesis through complex भी बिल्कुल सही है। Oxidation reduction reaction produced proton gradient in the respiration, this is also correct. और during aerobic respiration role of oxygen in the limited to the terminal stage, तो ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे neet 2023 में भी क्वेश्चन आया हुआ है। What is the role of RNA polymerase third in the process of transcription in eukaryote? The right answer is 1, transcribe RNA मतलब tRNA and S five S R R N A and S N R N A, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि यहाँ पे है, और ये नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना। देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया था, in some members of which of the following pairs of families pollen grains retain their viability for moths after release. तो इसका राइट आंसर रोजेसियाई लेगुमेसियाई होता है और एक सोलेनेसियाई भी होता है, लेकिन इसके साथ जो पोएसी के एग्जाम्पल है ना ये नहीं होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये तीनों ऑप्शंस के कारण ये तीनों ग-, गलत हो गया, बाकी ये two is the right answer, ठीक है। अगेन फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखते हैं, मतलब कह रहा है select the pair, correct pair को आपको चूज करना है। जैसे कि फर्स्ट में है in dicot leaf vascular bundles are surrounded by a large thick wall cell, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या है, कंजुकेटिव सेल है, जो कि गलत है, कंजुकेटिव टिश्यू नहीं होना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। अगेन है cell of medullary ray that form part of the cambium, cambial ring, तो इसका राइट आंसर यहाँ लिखा हुआ है इंटरफैसिकुलर कैम्बियम, बिल्कुल सही बात है क्योंकि कैम्बियल रिंग के लिए कैम्बियम, uh, चाहिए होता है, ठीक है। अगेन बाकी सारे ऑप्शंस इनकरेक्ट है, तो correct option this is two. Again हम, अ, यहाँ पे डिस्कस करेंगे सेक्शन ए जूलॉजी का, ठीक है। मतलब टोटल ऑल ओवर हमने फिफ्टी क्वेश्चन कर लिया है, अब फिफ्टी क्वेश्चन और करना बाकी है जो कि हम थोड़ा सा फास्टली करेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुके हैं। अगेन फिर यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन जो है वन फिफ्टी वन से लेकर टू हंड्रेड तक करेंगे। जैसे कि which of the following is not an objective of biofortification in crop, ठीक है। मतलब कि, अ, ऑब्जेक्टिव बताना है बायोफर्टिफिकेशन के लिए कि इनमें से कौन सा नहीं है। तो कह रहा है कि इंप्रूव रेसिस्टेंस टू डिसीज, बिल्कुल पहला ही ऑप्शन गलत हो गया यहाँ पे। इम्प्रूव बता रहा है तो इम्प्रूव थोड़ी होगा, जैसे कि अब नहीं है तो बायोफर्टिफिकेशन क्रॉप के इंटरनली होगा तो वहाँ पे डिसीज़ में तो इम्प्रूवमेंट होगा नहीं, क्योंकि अब हम बायोफर्टिफिकेशन किसी ना किसी फ़ायदे के लिए ही कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि इंप्रूव रेसिस्टेंस टू डिसीज़, तो डिसीज़ में थोड़ी ना इंप्रूवमेंट होगी, इसीलिए ऑप्शन गलत हो गया। हमें गलत ऑप्शन ही चूज़ करना है तो ये सही हो गया। बाकी सारे ऑप्शन जैसे इंप्रूव विटामिन कंटेंट बिल्कुल सही है, इंप्रूव माइक्रो न्यूट्रिएंट मिनरल कंटेंट ये भी सही है, इंप्रूव प्रोटीन कंटेंट ये भी बिल्कुल सही है। अब आते हैं फिर नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पे, read the following two statement, दो sorry read the following statement, सारे ऑप्शंस को हमें करेक्ट मतलब कि यहाँ पे रीड करना है और फिर हमें यहाँ पे देखना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। जैसे कि, अ, mega, sorry metagenesis is observe in the helminthes, बिल्कुल ऑप्शन गलत लग रहा है। Again echinoderms are triploblastic and coelomate animals, this is correct option. Round worms have organ system level of the body organisation, ये भी सही है। Cambium plate present in the ctenophore help in the digestion, नहीं ये ऑप्शंस करेक्ट नहीं लग रहा है क्योंकि ये डाइजेशन में हेल्प नहीं करते हैं कॉम्प्लेट जो भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद water vascular system is characteristics of echinoderms, ये भी सही है। मतलब कि करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करने हैं तो यहाँ पे बी करेक्ट है, सी करेक्ट है और ई करेक्ट है, मतलब right answer B C N is the right answer, ठीक है। आगे आते हैं फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जैसे कि ये डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन का जो कि हट चुका है, ठीक है, बट फिर से हम देख लेते हैं। Sphincter of Oddi junction of hepatopancreatic duct में होता है जो कि ड्यूडेनम का पार्ट है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Again this is our next question, which stage of meiotic prophase show terminalization of chiasmata and its distinctive features? The right answer is, अब टर्मिनलाइजेशन ऑफ कैजमाटा की बात की जाएगी तो डायकाइनेसिस जाइगोट में क्या आता है, जिससे कि आपको पैकेटिन में क्रॉसिंग ओवर, जाइगोट में साइनेप्टिक मतलब कॉम्प्लेक्स, ठीक है, और लैपिटेटिन तो फर्स्ट ऑप्शंस होता है, तो इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते। मतलब कि डायकाइनेसिस का यहाँ पे टर्मिनलाइजेशन ऑफ कैजमाटा आप याद कर लीजिए, कितने भी क्वेश्चन आ जाए लेकिन यहीं से आएंगे, ठीक है। जब भी डायकाइनेसिस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा टर्मिनलाइजेशन की बात जरूर की जाएगी। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि कोई फ्रूट फ्लाई है, ठीक है, फ्रूट फ्लाई में आठ क्रोमोजोम अगर है किस चीज़ पे, इंटरफेज में on the meiotic and the number of chromosome in G one is eight. अब आपको क्रोमोजोम की बात की जा रही है ना कि सेंट्रोमियर। देखिए जब एस फेज आएगा, जैसे जी वन से एस फेज में आते हैं तो दो से चार आता है, लेकिन सेंट्रोमियर चेंज होते हैं, है ना, क्योंकि डीएनए वहाँ पे रेप्लिकेट हो रहा है, क्रोमोजोम थोड़ी बदल रहे हैं, क्रोमोजोम तो एम फेज में बदलेंगे ना, मतलब एम फेज में वहाँ पे डिवीजन होंगे। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जी वन फेज है और जी वन फेज में आठ क्या है, क्रोमोजोम है, ठीक है। तो what will be the number of chromosome in S phase, तो एस फेज में भी सेम ही रहेंगे, आठ ही रहेंगे, ठीक है, ना कि वहाँ बत्तीस हो जाएंगे। बत्तीस कब होता, जब यहाँ पे क्रोमोजोम ना होकर सेंट्रोमेयर होता। तो नीट दो हज़ार इक्कीस और तेईस दोनों में आया हुआ क्वेश्चन है। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, four effective treatment of the disease, मतलब कि आपको इफेक्टिव डिसीज़ के इफेक्टिव ट्रीटमेंट बताने के लिए diagnosis and understood the physiological very important and each of the following molecular diagnosis technique, this is ELISA technique, ठीक है। जब भी मॉलिकुलर डायग्नोस्टिक टेक्निक की बात की जाएगी एलाइजा टेक्निक आपको याद रखना है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, with regard to the insulin choose correct options, the right answer is A, C and D. How, तो ए जो है लिखा हुआ है यहाँ पे क्या चीज़, C peptide is not present in the mature insulin, बिल्कुल सही बात है, सी पेप्टाइड नहीं प्रेजेंट होता है इंसुलिन के अंदर, इंसुलिन एक नाम का हार्मोन होता है, ठीक है। उसके बाद the insulin produced by D D D R N, मतलब R D N A include the C peptide, तो सी पेप्टाइड तो दिया हुआ है, ये बिल्कुल मतलब कि सही है, लेकिन यहाँ पे आर डी एन ए कहाँ से आ जाएगा, R D N A ribosomal D N A तो होता ही नहीं है, दिस इज इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। उसके बाद फिर नेक्स्ट हमारा ऑप्शन है the pro insulin है सी पेप्टाइड, हाँ ये बिल्कुल सही है, उसको सी पेप्टाइड बोलते हैं। और A peptide B peptide of insulin are interconnected by disulphide bridge, तो ये भी बिल्कुल सही है, मतलब A C and D is the right answer, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि मैचिंग का है। जैसे कि यहाँ पे पूछा गया एस्परजिलस नागर, तो एस्परजिलस नागर जो होता है वो एक सिट्रिक एसिड होता है। उसके बाद एसिडोबैक्टर एसिटी जो होता है वो एसिटिक एसिड होता है। उसके बाद क्लोस्ट्रीडियम ब्रैकियम जो होता है वो एक प्रकार का ब्यूट्रिक एसिड होता है। और लैक्टोबैसिलस जो होता है वो एक लैक्टिक एसिड होता है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी याद रख सकते हैं कि एसिडोबैक्ट्री एसिडी में एसिटिक एसिड हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे लैक्टोबैसिलस है तो लैक्टिक एसिड हो जाएगा, है ना। तो ऐसे करके करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे three one four and two हो जाएगा। The right answer is fourth. Again फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस को यहाँ पे देखेंगे। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चंस मैचिंग ही है, जैसे मेटामोरिज्म है, कैनाल सिस्टम, कॉम्प्लेट और टाइनोफिरा। अब कॉम्प्लेट पे हमने क्वेश्चन किया था, बट फिर हमारा क्वेश्चन यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया गया मैचिंग में, ठीक है। तो कॉम्प्लेंट का हम यहाँ पे टीनोफोरा का इंटरनली होता है कॉम्प्लेट। उसके बाद कैनाल सिस्टम कहाँ पे होता है, पॉलीफेरा में होता है कैनाल सिस्टम। मेरिस मेटामेरिज्म तो बिल्कुल सिंपल है कि नहीं बताइए आप भी, एनालिडा में होता है। और टाइनोब्लास्ट किसमें होता है, टाइनोब्लास्ट इकाइनोडर्मा मतलब कि सिलेंट्रा में होता है। तो यहाँ पे right answer three four two and one हो जाएगा, correct option three four one and two. Again the next question is if adenosine marks 30% of DNA molecule, what will be the percentage of thymine, guanine and cytosine? Thymine 30% होता है, guanine 20% और cytosine भी 20%। The right answer is यहाँ पे टू हो जाएगा। 20 वाला 20 वाला 20 वाला गलत हो जाएगा तीनों ऑप्शन। अगेन फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे पूछा गया है select the favourable conditions required for the formation of oxyhaemoglobin at the alveoli. The right answer is fourth. इसका राइट आंसर यहाँ पे फोर्थ हो जाएगा, high P O two, low P C O two, less H plus concentration और लोअर टेम्परेचर, ठीक है। क्योंकि जब भी पी ओ टू जो होगा मतलब कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जो होगा वो बढ़ेगा, तब क्या होगा कि वहाँ पे partial pressure of carbon dioxide low हो जाएगा, या फिर एच प्लस कंसंट्रेशन भी लो हो जाएगा, या फिर टेम्परेचर जो होगा वो भी लो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। यहाँ पे बिल्कुल ही सिंपल सा क्वेश्चन जो कि neet 2023 में रिपीटेड हुआ था, तो समझ सकते हैं आप कितना ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। The organelles that are included in the endomembrane system are, ठीक है। So the right answer is endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome and vacuole. This is the right answer, ठीक है। अब इसमें जैसे माइटोकॉन्ड्रिया गलत हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया तीनों में ऑप्शन जो है सेम सेम, माइटोकॉन्ड्रिया तो होता ही नहीं है भाई, माइटोकॉन्ड्रिया तो अलग ही टॉपिक है ना। तो यहाँ पे ये भी क्वेश्चन neet 2023 में पूछा गया था और बिल्कुल ही सिंपल सा, तो this is the right answer. Again this is our next question matching से है, जैसे कि यहाँ पे है फाइसला, फाइसला उसका बाद लेमिलस और एसिलोमेट और पिनक्रेडाटा। तो इसका राइट आंसर यहाँ पे टू हो जाएगा, फिर इसका राइट आंसर थ्री, इसका राइट आंसर फोर्थ और लास्ट वाला का यहाँ पे वन हो जाएगा, मतलब two four three four and one is the right answer. Again the next question is the partial pressure of the oxygen. Oxygen का पार्शियल प्रेशर बताना है कार्बन डाइऑक्साइड का इन द एल्वोलाई। तो एल्वोलाई में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कितना होता है, एक सौ चार, एक सौ चार एम एम एच जी, और फिर यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड का चालीस एम एम एच जी, क्योंकि ऑक्सीजन का ज़्यादा होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का कम होता है। बाकी जैसे ऑक्सीजन का इसमें ज़्यादा है, कार्बन डाइऑक्साइड का कम है, लेकिन पंचानवे है तो गलत होगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये जो है ना, ये जो ऑप्शन है ये एल्वोलाई के लिए है, लेकिन सॉरी एल्वोलाई के लिए नहीं, मतलब कि एटमॉस्फेयर के लिए है, लेकिन एल्वोलाई के लिए हमें पूछा गया तो ये हो जाएगा। अगेन क्वेश्चन नेक्स्ट है जो कि रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव हेल्थ से रिलेटेड है। जैसे वॉल्ट जो होता है ये क्या करता है, सर्विक्स को ना ब्लॉक करने का काम करता है, ठीक है। मतलब entry of sperm through the cervix is block, this is the right. Again IUD, IUD intrauterine device, ये जो होता है बहुत ही, बहुत ही सेफ मेथड माना जाता है और इसका राइट आंसर यहाँ पे phagocytosis of sperm within the uterus हो जाएगा, क्योंकि फैगोसाइटोसिस ऑफ स्पर्म होते जो है यूट्रस के इंटरनली उसको ये ब्लॉक करता है। अगेन वैसेक्टोमी मेल में होता है, ट्यूबेक्टोमी फीमेल में होता है। वैसेक्टोमी मेल में होगा तो उसके वास डिफरेंस को डिफ-, अ, क्या करेंगे, उसके वास डिफरेंस को कट करके रिमूव करेंगे और ट्यूबेक्टोमी में फैलोपियन ट्यूब के रिमूव करेंगे कट करके, ठीक है। तो यहाँ पे two, uh, sorry, one, three, two and fourth is the right answers. Now the next question, ये नीट 2022 में क्वेश्चन रिपीट हुआ था नीट 2021 के पेपर में। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। During the process of gene amplification using PCR, if very high temperature is not maintained in the beginning, which, uh, in which of the following step PCR will, uh, be affected first? तो इसका राइट आंसर डी नेचुरेशन हो जाएगा, जो कि नीट 2023 में आया हुआ था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपको यहाँ पे मतलब कि सेम सेम मैचिंग पेयरिंग दिया गया है, जैसे कि टॉक्सिन का, अ, एबिरिन बिल्कुल सही ऑप्शन है। उसके बाद, अ, लैक्टिन्स का यहाँ पे क्या दिया है, कॉन्क्यूबिलिन ए, तो ये भी बिल्कुल सही है। ड्रग का यहाँ पे रेसिट, रेसिन नहीं होना चाहिए था, ठीक है, गलत ऑप्शन है। So this is incorrect statement. Again the next question is, next question क्या कहा जा रहा है, chronic auto immune disorders and, uh, neuromuscular junction, this is known as myasthenia gravis, ठीक है। बाकी पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। जब भी आपको यहाँ पे पूछा जाएगा क्रोनिक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर और न्यूरोमस्कुलर जंक्शन तो माइस्थेनिया ग्रेविस। बाकी आपको इसके लिए भी याद कर सकते हैं कि पैरालिसिस ऑफ स्केलेटल मसल, मतलब कि स्केलेटल मसल्स के अंदर पैरालिसिस हो जाएगा तो उसको हम माइस्थेनिया ग्रेविस बोलते हैं। Again the next question is which enzyme is responsible for the conversion of inactive fibrinogen and fibrin? This is thrombin. Again फिर next question, the centriole undergoes duplication during S phase. S phase में डीएनए का रेप्लिकेशन, डुप्लीकेशन सब कुछ होता है। प्रोफेज एम फेज के इंटरनली और मेटाफेज एम फेज के इंटरनली आता है। जी टू फेज में गैप टू फेज बोलते हैं, इसमें हिस्टोन प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। Again the next question is which one of the following organism bears hollow and, uh, pneumatic long bones? The right answer is neophron, neophron, ठीक है। अगेन फिर receptors of sperm binding in the mammals are present on zona pellucida, मतलब कि, अ, स्पर्म बाइंडिंग के, मतलब मैमल्स के स्पर्म बाइंडिंग के इंटरनली एक रिसेप्टर्स होता है, एक रुकावट होती है जिसको जोना पेलुसिडा बोलते हैं, ठीक है, रुकावट करने का काम करते हैं। अगेन फिर नेक्स्ट, अ, यहाँ पे क्वेश्चन है, specific recognition sequence identify the endo, uh, endonucleases to make, uh, cut and specific positions within DNA is known as palindromic nucleotide sequence. Now the next question is, again this is our next questions. In a cross between a male and female both heterozygous, uh, for sickle cell anemia gene, what percentage of progeny will be disease? The right answer is 25%. Again the next question is which one of the, uh, of, uh, only enzyme has the capability of catalytic initiations, elongations and terminations in the process of transcription in prokaryote? The right answer is A, DNA dependent on RNA polymerase.
अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है succus entericus refers to. Succus entericus को हम किस चीज़ से रिफर्स करेंगे, तो ये एक प्रकार के इंटर, इंटरस्टिशियल चूज होते हैं। बाकी सारे ऑप्शन जो है वो सकस इंटेरिकस को रिफर्स नहीं करता। Again the next question is, बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल मतलब कि 2023 में भी आया हुआ था ये क्वेश्चन जो है, इसको हम थोड़ा अच्छे से देखते हैं। जैसे example of hormone releasing IUD, this is L N G twenty. बाकी ये सारे ऑप्शन है ये नॉन मेडिकेटेड होते हैं, नॉन मेडिकेटेड आईयूडी इनको माना जाता है, लेकिन hormone releasing IUD L N G twenty होता है। C U seven, C U T, Multiload three seventy five, ये जो होता है ये नॉन मेडिकेटेड होता है, ठीक है। तो आपको नॉन मेडिकेटेड और मेडिकेटेड में याद रखना है। जैसे कि कॉपर टी जो होता है ये मेडिकेटेड होता है, बाकी ये दोनों नॉन मेडिकेटेड माने जाते हैं, और ये जो होता है ये हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी होता है L N G twenty. Again फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वेनरल डिसीज, वही मतलब कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ को ही वेनरल डिसीज़ के नाम से जानते हैं। तो ये जो होता है किसिंग से नहीं होता है, इनहेरिटेंस तो होते नहीं है, और यूजिंग स्टेराइल नीडल्स, ये नीडल के मतलब स्टेराइल कहने का मतलब है कि जो मतलब कि ऐसे मतलब उनके ऑर्गन मतलब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन डैमेज है तो उनसे नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे है कि transfusion of blood from the infected person बिल्कुल सही है, ब्लड के ट्रांसफ्यूजन से होता है। एंड द और मदर को अगर इन्फेक्टेड मदर है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज से तो उस बच्चे को भी हो जाएगा, ठीक है, जो उसके यूट्रस में पल रहा होता है, ठीक है। तो B C is the right answer. Again फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉब्सन यूनिट जो होता है वो किसके मतलब कि थिकनेस को मेजर करता है, तो ओजोन के थिकनेस को मेजर करता है। Again now next question is, next question यहाँ पे है persons with A B blood group are called universal recipient. अब देखिए ए बी ब्लड ग्रुप है तो उसको यूनिवर्सल रिसिपिएंट बोलते हैं, किस गुण के कारण, तो उसमें एंटीबॉडी जो होता है वो एब्सेंट होता है, anti A antibody in the plasma के अंदर, ठीक है। Again the next question is which one of the following R N A S is not required for the synthesis of protein, this is S I R N A, ठीक है। बाकी T R N A, R R N A, M R N A ये तीनों हमें पढ़ना है, ये नहीं पढ़ना। Again the next question is, जो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement wrongly represent the nature of smooth muscles, the right answer is two, communications among the cells and perform by the intercalated disc. Again next question देखते हैं, what is the functions of characteristics is incorrect within respect to cockroach. तो कॉकरोच से भी क्वेश्चन इस साल आएगा, है ना। जैसे यहाँ लिखा है hypopharynx lies very encloses and mouth is pair, this is right answers. Again female seven to nine यहाँ पे strainer together from the such such mouth pair, तो ये भी जो है जेनाइटल पाउच, ये भी बिल्कुल सही है। उसके बाद ten abdominal segment of both sexes pairs pair in the anal cerci, ये भी बिल्कुल सही है। ये ऑप्शन जो है ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि earring is gastric cockage present, present कहाँ से हो जाएगा, एब्सेंट होता है कहाँ पे, जंक्शन ऑफ मिड गट के पास और हिंड गट के पास, तो गलत ऑप्शन हो जाएगा। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि neet 2023 और 22 दोनों में रिपीट हुआ था, जैसे कि फैमिली आपको बताना है म्यूसिडे, तो म्यूसिडे जो होता है वो हाउस फ्लाई का फैमिली का नेम है, ठीक है। बाकी ग्रास हॉपर ये सब नहीं होता। अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन, Erythropoietin hormone which such stimulate the RBC formation is produced by the right answer is JG cell, मतलब कि juxta glomerular cell of the kidney, ठीक है। अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हमारा यहाँ पे Biology बोटनी, बोटनी तो हमने कर लिया पूरा 50 क्वेश्चन। जूलॉजी के सेक्शन बी वाला क्वेश्चन स्टार्ट होता है जहाँ से 15 क्वेश्चन और रिपीटेड हैं, ठीक है, सॉरी 15 क्वेश्चन और हैं यहाँ पे। जैसे फ्लेरियसिस, तो फ्लेरियसिस का बुचरेरिया ब्रोंकिट से होगा। उसके बाद एमीबिसिस किससे होता है, एंटामीबा हिस्टोलिटिका से। न्यूमोनिया किस चीज़ से होता है, तो न्यूमोनिया जो होता है ना वो एक, अ, मतलब इन्फ्लुएंजा के कारण होता है। और रिंग वॉर्म तो आपको पता ही है कि ट्राइकोफाइटोन से होता है। तो 3 4 1 and 2 is the right answer. Again now next question is following the, uh, statement and, uh, protomium on the earth, the right answer is A, B and C, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया, यहाँ पे जो स्टेटमेंट है it serves as the covering of mouth, तो माउथ को भी कवर करता है प्रोटोमियम, uh, ऑफ अर्थवर्म, अर्थवर्म के जो प्रोटोमियम होते हैं वो माउथ को कवर करते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। It help in the open, uh, crack and soil into the can be grow, तो ये भी बिल्कुल सही है। फिर यहाँ पे ये भी सही है, मतलब कि A B C is the right answer. ये क्यों गलत है, क्योंकि यहाँ पे कहा गया it is the first body segment, नहीं ये जो होता है ये फर्स्ट बॉडी सेगमेंट नहीं होता है अर्थवर्म के अंदर, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि मैचिंग का ही पूछा गया है, जैसे कि एडेप्टिव रेडिएशन से ये क्वेश्चन है। एडेप्टिव रेडिएशन जो होगा इसका राइट आंसर डार्विन फ्रेंचिस, इन्होंने ही एडेप्टिव रेडिएशन को प्रपोज किया था। अगेन कन्वर्जन ऑफ इवोल्यूशन, तो कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को हम यहाँ पे विंग और बटरफ्लाई बर्ड्स, ये एक से एग्जाम्पल होते हैं, तो इसको मिला देंगे। डाइवर्जेंट इवोल्यूशन जो होता है वो कहाँ पे होता है, तो डाइवर्जेंट इवोल्यूशन जैसे कि bone of the fore limbs, man of the whale, तो ये हो जाएगा। तो इसका right answer 4 3 2 and 1 is the right answer, ठीक है। Again now next question is, next question यहाँ पे क्या है, follow the statement refers to as the lipid, तो लिपिड पे आपको बताना है lecithin is a phospholipid and trichoderma propane is glycerol, मतलब B and C is the right answer. तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे बी और सी हो जाएगा। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि एसर्शन रीजन के हैं। एसर्शन रीजन में पूछा गया, एसर्शन कह रहा है a person goes to the high altitude of experiences and altitude sickness with symbols like breathing difficulty in the heart palpitations, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा रीजन कह रहा है due to low atmospheric pressure at high altitude the body does not get sufficient oxygen, तो ये भी ऑप्शन सही है, मतलब both assertion and reason are correct और रीजन भी एक्सप्लेन कर रहा है, तो this is the right answer. Again फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मैचिंग का है, जैसे कि एलन रूल, तो एलन रूल्स को हम पोलर सील बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशंस, तो ये जो हो जाएगा वो कंगारू रैट, इसके एग्जांपल्स हो जाएंगे। बिहेवियरल एडेप्टेशंस में यहाँ पे डाइवर्जेंट लिजार्ड आ जाएगा, डिजर्ट लिजार्ड, और बायोकेमिकल एडेप्टेशंस में यहाँ पे राइट आंसर्स बेराइन फिश और डेप्थ हो जाएगा, मतलब कि 4 1 2 and 3 is the right answers. Now the next question is, next question क्या है, which of the following statement is about histone is wrong. तो यहाँ पे हिस्टोन प्रोटीन के लिए कौन सा रॉन्ग हो जाएगा, तो ए हो जाएगा रॉन्ग, क्योंकि कह रहा है pH of histone is slightly acidic, नहीं यहाँ बेसिक होना चाहिए था, ठीक है। अगेन आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्टेटमेंट है the codon A U G code for methano methionine and polynoin, तो ये ऑप्शंस बिल्कुल इनकरेक्ट है क्योंकि ए यू जो होता है सिर्फ और सिर्फ एक के लिए ही होता है। अगेन फिर दूसरा ऑप्शन है A A A and A A G जो होता है both codons of amino acid and lysine, बिल्कुल सही बात है, दोनों कोडोन एमाइनो एसिड लाइजिन के लिए होते हैं। तो statement first is incorrect, second is correct, true. Again फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है स्कैपुला। स्कैपुला जो होता है ना वो एक ट्रायंगुलर फ्लैट बोन होता है, ठीक है, तीन एंगल का होता है, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे स्टर्नम, स्टर्नम को हम यहाँ पे मिलाएंगे फ्लैट बोन से, ठीक है। तो right answer four three two and one हो जाएगा। अगेन फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following secrete the hormone relaxin and यहाँ पे फिर है later phase of the pregnancy. तो प्रेगनेंसी में कार्पस ल्यूटिया नाम की हार्मोन सिक्रीट होती है रिलैक्सेशन के लिए, उस फीमेल को दर्द ना हो इसके कारण, ठीक है। अब आते हैं हम अपने फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब हमारे टोटल तीन से चार क्वेश्चन बाकी है, जैसे कि यहाँ पे है। सबसे पहले देखिए इस पर ना एक ट्रिक बनता है, जैसे identify the cell type, cell junction in help in the stop leaking. तो स्टॉप लीकिंग के लिए टाइट जंक्शन मिलाएंगे। फिर यहाँ पे आगे के जो ऑप्शन है, जैसे कि यहाँ पे पूछा गया कम्युनिकेशन, तो गैप जंक्शन, ठीक है। तो tight junction gap junction is the right answer. बाकी अडेरिंग जंक्शन जो होता है ये सीमेंटिंग का काम करता है, तो ये गलत हो गया। यहाँ पे गैप जंक्शन है लेकिन अडेरिंग जंक्शन गलत। Again next question is which of the following is not important component of initiation of parturition in human. तो ह्यूमन के पार्चुरेशन के लिए कौन सा इनमें करेक्ट ऑप्शन नहीं है? प्रोलैक्टिन हार्मोन रिलीज नहीं होता, बागो बाकी यहाँ पे प्रोस्टोग्लैंडिन, ऑक्सिंटिक सेलोस्ट्रोजन प्रेजेंट होते हैं, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगेन फिर next question, which of the following is not step in the multiple ovulation embryo transfer, मतलब कि एम ओ ई टी। तो एम ओ ई टी के लिए राइट आंसर यहाँ डी हो जाएगा, cow in the administration hormone having L H like activity for super ovulation, ठीक है। अगेन फिर नेक्स्ट है during muscular contraction, muscular contraction के लिए कौन सा यहाँ पे सही ऑप्शन है? तो एच जोन डिसअपियर सही बात है, ए बॉन्ड वाइडेंस गलत ऑप्शन है, उसके बाद I bond reduced in the width सही है, myasthenia hydrolysis ATP release and ADP and N I sorry P I बिल्कुल सही है। और फिर यहाँ पे ऑप्शन है Z line attach to actin and pulled inverted, ये भी बिल्कुल सही है, मतलब कि बी ही गलत है, बाकी सारा ऑप्शन सही है। तो A C D and E is the right answer. Again फिर नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है इस पूरे Biology सेशन के, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन है the adenosine deaminase deficiency result into, तो एडिनोसाइन डीएमिनेज डिफिशियंसी जो होता है वो एक प्रकार का dysfunction of immune system के इंटरनली, जैसे कि इम्यून सिस्टम के इंटरनली वो फंक्शन सही से नहीं करता है, बिल्कुल गलत तरीके से फंक्शन करता है, तो ये एक प्रकार का राइट आंसर हो जाएगा। बाकी यहाँ पे है Parkinson disease, disease incorrect, digestive, मतलब ये सब डिसीज के नेम है, लेकिन एडिनोसाइन डीएमिनेज डिफिशियंसी इसके रिजल्ट नहीं देते, ठीक है।
तो सारा ऑल ओवर टोटल हमने क्वेश्चन कर लिया है जो कि छः से सात पेजेस में था, ठीक है। इन सारे छः से सात पेजेस को हमने यहाँ पे कवर कर लिया। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन करने के बाद आपके कॉन्फिडेंस लेवल आई होप पहले से ज़्यादा तो अच्छे हो गए होंगे, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, है ना। neet 2024 के के लिए स्पेशली मैंने 2022 का क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो को फटाफट से अभी के अभी तुरंत अभी के अभी आप उसको देख लीजिए, ठीक है। तो फिर मिलते हैं फिर हम अपने अगले पी वाई क्यू के ऊपर, ठीक है, जो कि हम चैप्टर वाइज कर रहे हैं अभी के समय में। तो चैप्टर वाइज वाला भी क्वेश्चन आप एक एक करके देख लेंगे और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे सपोर्ट मिले, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत थैंक यू।